नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। टेस्ट इन्वेस्टर हम लोग जिस शेयर के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं फिलहाल वो बैंक है, Federal Bank Limited के ऊपर बात करेंगे ट्रेडर्स। इसके क्वार्टर टू के नतीजे आ चुके हैं और हम लोगों ने इसको डिस्कस नहीं किया है, तो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और बैंक के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि कैसी इसकी फाइनेंशियल कंडीशन चल रही है, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट का भी अपडेट लेंगे और लास्ट में चार्ट पे भी चर्चा करेंगे। तो जो इस चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाली नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन लोगों को यूट्यूब पे वीआईपी मेंबरशिप लेनी है उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। ट्रेडर्स वहाँ से ज्वाइन करने के साथ ही आप किसी भी शेयर पे अपना पर्सनल जो डाउट है वो पूछ सकते हैं और उसके बाद जिस भी शेयर पे आप वीडियो चाहें उस पर बनवा सकते हैं। सब्सक्राइब के बटन में ही होगा तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे भी कर लीजिए। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन भी वहाँ से कर सकते हैं। चलिए हम लोग कंपनी को समझते हैं। देखिए ट्रेडर्स, मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारी क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स पोस्ट कर रखे हैं काफ़ी सारी कंपनियों के, बैंक्स के, तो आप इनको भी जरूर से चेकआउट करिए। चलिए हम लोग Federal Bank को समझते हैं। तो ट्रेडर्स एक सौ तीन रुपये नब्बे पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है, अच्छी खासी ग्रोथ रही है इसके नंबर आने के बाद। रीजनल बैंक्स में आ जाता है, अर्निंग पर शेयर इसकी बेहतर है और मार्केट कैपिटल अच्छी खासी है। लास्ट टाइम जो डिविडेंड येट दिया था वो 0.73% का था, मतलब थोड़ा बहुत प्रोवाइड किया, ये अच्छी बात है। बहुत से बैंक्स होते हैं वो बिल्कुल प्रोवाइड भी नहीं करते हैं। प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें तो 12 आ जाता है, जो कि सेक्टर वाइज सही नज़र आता है। वन ईयर के स्तर पे देखा जाए ट्रेस तो बैंक ने हमको 83% का रिटर्न प्रोवाइड किया है, पर अगर आपको ये एक अच्छे लेवल पे लेके अच्छी एंट्री पे एग्जिट करते हैं तो ये ट्रेडिंग पर्पज से भी एक अच्छा शेयर साबित हो सकता है, जो लॉन्ग टर्म बेसिस की बजाय जो शॉर्ट टर्म के लिए लेके चलते हैं वन मंथ और फिफ्टीन डेज और थ्री मंथ के अराउंड तक का, उनके लिए काफ़ी बेहतर ये, इसमें भी रिटर्न अच्छे मिल जाते हैं। बाकी इसकी एवरेज वॉल्यूम पे बात करें तो टेन डेज का काफ़ी बेहतर है, हाई लो का आपको यहाँ पे डिफरेंस दिख जाएगा। जब फर्स्ट टाइम डिस्कस किया था टेस्ट तो ये फोर्टी सेवन रुपीज़ के अराउंड था, मतलब हम लोगों को वन ईयर से अबव हो चुके हैं। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स की बात करें टेस्ट तो five lakh forty three thousand लोग होल्ड करके चल रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि कम लोग होल्डिंग्स है, अच्छा खासा इसमें ग्रोथ है और अच्छी खासी होनी भी चाहिए। बेहतर कंडीशन में बैंक इस टाइम पे बूम कर रहा है। ट्रेडर्स इसकी फाइनेंशियल कंडीशन का अपडेट ले लेते हैं तो यहाँ पे जो आपको दिखेगा ट्रेडर्स बहुत स्ट्रांग रहा है इसका मार्केट कैपिटल के साथ, बुक वैल्यू हो गया, फेस वैल्यू हो गया, यहाँ पे ऑल टाइम हाई प्राइस हो गया, पिछले बारह महीने का प्रॉफिट ग्रोथ हो गया, सेल ग्रोथ इसके नंबर थोड़े कम रहे हैं पर स्टिल अब इसमें थोड़ा बढ़ोतरी हो, हो रही है जिस हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ अप हुआ है। बाकी क्वार्टर वाइज बात करें ट्रेडर्स तो इसमें जो जून से सितंबर के नंबर हैं वो 36.2% की उसमें भी ग्रोथ है। तो एक अच्छा खासा कंडीशन यहाँ से नज़र आ जाता है। अब बहुत लोग कहेंगे कि इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं है, तो वो भी मैं अभी आपको नीचे दिखा देता हूँ बाकी लोगों की होल्डिंग्स कैसी है इसमें। सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट समझ लेते हैं। तो ट्रेडर्स आपको यहाँ पे नज़र रखना है हमको लास्ट ईयर के डाटा पे, लास्ट क्वार्टर के डाटा पे और जो अभी करंटली नंबर आए हैं उस पर। तो यहाँ पे 209 का ऑपरेटिंग से फाइनेंसिंग से प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट ईयर से और लास्ट क्वार्टर से दोनों से ही बहुत बहुत ज़्यादा बेहतर है। और उसके बाद प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे देखा जाए ट्रेडर्स तो वहाँ पे भी क्लियरली इसका जो नंबर है वो काफ़ी बेहतर आ जाता है दोनों ही, लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर से। और नेट प्रॉफिट में भी सेम चीज़ है, लास्ट ईयर और लास्ट क्वार्टर से इस बार के जो नंबर हैं वो बहुत बेहतर हैं। तो ओवरऑल कहूँ ट्रेडर्स तो कंडीशन बेहतरीन हुई है, ग्रोथ वाइज काफ़ी अच्छा इसका फाइनेंसिंग प्रॉफिट हुआ है और नेट प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। बाकी इसके प्रॉफिट लॉस बुक पे नज़र डालें ट्रेडर्स तो यहाँ पे भी आपको ग्रोथ दिख जाएगी। जैसे कि आप मार्च 2010 का देख लीजिए और करंट लेवल पे देखिए तो यहाँ पे 440 का बस प्रॉफिट होता था मार्च 2010 के अराउंड, और उसके बाद अब देखिए तो 1782 करोड़ तक जा रखी है। बीच में इसके थ्री ईयर अच्छे नहीं गए थे, जैसा कि आपको दिख जाएगा यहाँ पे इनके कम प्रॉफिट बन रहे थे, पर वापस से बैंक ने इसको अपना ठीक किया और उस पर काम किया। बाकी इसकी कैश फ्लो बेहतरीन है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी चीज़ों का तो ईयरली वाइज मतलब फिजिकल मार्च में अपडेट होता है, तो ऐसा कुछ एज इट इज़ न्यू नहीं है बताने के लिए। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देख लें ट्रेडर्स तो यहाँ पे एफ I की इन्वेस्टमेंट जो है वो 25.92 है और उसके बाद अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर की 42.53 है और पब्लिक के पास 32.55 है। तो इस हिसाब से शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में भी कोई इतनी दिक्कत नज़र नहीं आती है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो तो हम लोग अब डायरेक्ट चार्ट पे बात करते हैं। मैंने ऑलरेडी आपके लिए पॉइंट्स मार्क कर दिए हैं जिससे एक्सप्लेन करने में आसानी हो। तो आपको डेज जो स्टॉप लॉस लगाना है वो एट्टी फोर रुपीज़ सेवेंटी पैसे के अराउंड आप लगा के चल सकते हैं, जबकि इसमें अभी देखिए जो न्यू सपोर्ट बना रहा है वो नाइन्टी वन रुपीज़ के अराउंड है। पर हाँ, अभी के हिसाब से अगर आपको सपोर्ट लेके चलना है तो ये एक अच्छा यहाँ पे मिल जाता है आपको। बाकी अगर आप इसको टारगेट लेके चलना चाहते हैं वन मंथ से टू मंथ तक का, तो आप वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड का लेके चल सकते हैं। अब अगर आप इस पे चाहते हैं कि मैं वन वीक तक का भी टारगेट बता दूं तो टेस्ट ये हो जाएगा उसका टारगेट एक सौ ग्यारह रुपये के अराउंड तक का दिख रहा है नेक्स्ट फ्राइडे तक का टारगेट। तो अभी जस्ट मंडे से जब मार्केट खुलेगी उसके बाद से वन वीक का जो टारगेट है वो 111 तक का है।
ट्रेडर्स यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 128 का फ्राइडे को, मतलब अच्छे खासे वॉल्यूम पे इसमें ग्रोथ हुई है, डिलीवरी पे काफ़ी ज़्यादा माल उठाया गया है। तो ये अगर बरकरार रखता है तो 111 जो टारगेट है वो कोई बड़ा टारगेट नहीं है, इजीली मिल जाएगा। बाई करने की बात कर लें, अगर आपको ये डिप में शेयर मिलता है तो आप इसको नाइन्टी वन रुपीज़ सेवेंटी फाइव से लेके नाइन्टी सिक्स रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे के अराउंड इसके मिड में बाई आप करने के लिए जा सकते हैं एक अच्छी पोजीशन के लिए। अगर आपका लॉन्ग टर्म व्यू है तो आप किसी भी लेवल पे बाई करिए, कोई दिक्कत नहीं है और आप इस पे लॉन्ग टारगेट लेके चल सकते हैं। स्लोली स्टडली जो ग्रोथ है इस शेयर की काफ़ी बेहतरीन रही है, तो ज़रूर से इसमें जाइए। देखिए अभी एक और रेजिस्टेंस बन रहा है वन हंड्रेड टेन रुपीज़ के अराउंड, इसीलिए मैंने आपको जो है 111 तक के अराउंड का टारगेट दिया है, जिससे कि 110 का टारगेट जो है इजीली मिल जाए। तो यही टोटल अपडेट था Federal Bank के ऊपर। Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।